हेलो स्टूडेंट्स, हमने khizr e rah का छठा बंद शुरू कर रखा है, यानी उसकी तशरीह समझने की कोशिश कर रहे हैं और उसके हमने इब्तिदाई अशार पढ़ लिए हैं। अब हम उसके आगे के अशार पढ़ने की कोशिश करते हैं, उसकी तशरीह समझने की कोशिश करते हैं। और इस बंद का उन्वान है सल्तनत। ठीक है, हमने बताया था आपको कि जो khizr e rah है उसके ग्यारह बंद हैं, तो हम ये छठा बंद पढ़ रहे हैं जिसका उन्वान है सल्तनत, उसके इब्तिदाई अशार हो चुके हैं और हम अब आगे से पढ़ रहे हैं। हमने देखो ये आखिरी शेर जो हमने पढ़ा था वो था सरवरी ज़ेबा फ़क़त उस ज़ात बेहमता को है, हमने ये पढ़ा था ना। अब हम इसके बाद पढ़ रहे हैं, फ़ारसी का शेर है, अज़ ग़ुलामी फ़ितरते आज़ाद रा रुसवा मकुन, अज़ ग़ुलामी फ़ितरते आज़ाद रा रुसवा मकुन, ता तराशी ख्वाजाए अज़ बरहमन काफिर तेरी। शायर क्या कह रहा है कि फ़ितरत तेरी, जो फ़ितरत है ए इंसान, तेरी फ़ितरत, तेरी खुदी जो खुदा ने आज़ाद पैदा की है, अज़ ग़ुलामी, ग़ुलामी से, अज़ ग़ुलामी फ़ितरते आज़ाद रा रुसवा मकुन, रुसवा मत कर उस खुदी को, उस फितरत को जो खुदा ने आज़ाद पैदा किया है, तेरी फितरत को, इंसान की फितरत को जो आज़ाद पैदा किया है खुदा ने, उसे ग़ुलाम बन कर के रुसवा मत कर, बदनाम मत कर, यानी किसी और के आगे सर झुका करके रुसवा मत कर। क्यों? क्योंकि अगर आगे क्या कह रहे हैं, ता तराशी ख्वाजाए असबर हमन काफिर तेरी, यानी अगर तू ऐसा करता है, अगर तू ग़ुलाम बनता है किसी का, अगर तू किसी के आगे सर झुकाता है, तो उसी तरह है कि तू मुसलमान होकर के भी ब्राह्मण की से भी बढ़कर काफिर होगा। यानी ये है कि इस्लाम जो है वो सिर्फ खुदा के आगे सर झुकाने की बात करता है। तो हम अगर खुदा के अलावा किसी और के आगे सर झुकाते हैं तो इसका मतलब ये है कि हम ब्राह्मण से भी बड़े काफिर हैं। तो ये बात इकबाल इस शेर के अंदर कह रहे हैं कि सिर्फ उसके आगे सर झुकाना हमें चाहिए। है वही साज़े कोहन मगरिब का जमहूरी निज़ाम। देखो शायर जो है जमहूरियत की जो आ, मतलब ख़राबी है उसकी तरफ इशारा कर रहा है, उसको समझाने की कोशिश कर रहा है कि आज की जो जमहूरियत है, जो नया निज़ाम है मगरिब से आया हुआ, कह रहे हैं, है वही साज़े कोहन। साज़े कोहन पुराना साज। मगरिब का जमहूरी निज़ाम। जमहूरी निज़ाम का मतलब होता है डेमोक्रेसी जो है, प्रजातांत्रिक जो व्यवस्था है, जिसे हिंदी में कहा जाता है प्रजातांत्रिक व्यवस्था, यानी जो डेमोक्रेसी है, वो मगरिब से आई हुई जो डेमोक्रेसी है या निज़ाम है, जमहूरी निज़ाम, वो कैसा है? उसी, उस उस साज़े कोहन की तरह है, पुराने साज़ की तरह है। यहाँ साज़े कोहन से मतलब क्या है? साज़े कोहन का मतलब है शख्सी हुकूमत, यानी एक इंसान की बादशाहत। जैसे पुराने ज़माने में होती थी ना, एक आदमी बादशाह होता था और सब अवाम जो थे वो उसके, उसकी रियाया होते थे। फिर क्या हुआ? निज़ाम बदला और जमहूरियत आई, यानी डेमोक्रेसी आई, जिसके अंदर अवाम जो है वो कुछ लोगों को चुन करके सरकार बनाती है और फिर वो हुकूमत करते हैं। तो शायर कह रहा है ये जो डेमोक्रेसी है, ये जो मगरिब से जो जमहूरी निज़ाम आया है, ये वही उसी सा, उसी तरह है, वही साज़े कोहन है, यानी वही पुराना साज़ है, यानी वही शख्सी हुकूमत है, वही एक आदमी की बादशाहत की तरह है। इसके पर्दे में वही बादशाहत, वही हुकूमत, एक आदमी की वही सल्तनत की बात छुपी हुई है, जिसके पर्दों में नहीं गैरज़ नवाए कैसरी। शायर क्या कह रहा है कि ये जो जमहूरी निज़ाम है मगरिब का, ये पुराने साज की तरह है, जिसके पर्दों में, जिसके पर्दों में नहीं गैरज़ नवाए कैसरी। नवा कहते हैं आवाज़ को, नवाए कैसरी यानी बादशाहत की आवाज़, बादशाह की आवाज़। या कह, कहने का मतलब ये है कि जो बादशाह होते थे पुराने ज़माने के अंदर, उनका जो निज़ाम होता था, वो जिस तरह हुकूमत करते थे, किस तरह जुल्म जबर से हुकूमत करते थे, वही बात जो है वो इसी डेमोक्रेसी के अंदर भी छुपी हुई है। यानी डेमोक्रेसी जो है वो एक बदला तो है निज़ाम, लेकिन हकीकत ये है कि उसके अंदर वही सब कुछ है। वही जैसे शख्सी हुकूमतें होती थी, एक आदमी हुकूमत करता था, एक बादशाह होता था और सारी वो अवाम जो है वो उसकी रियाया होती थी। उसी तरह आज कहने को तो हम गवर्नमेंट को चुन करके भेजते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि वो गवर्नमेंट जब हम पे हुकूमत करती है तो वो उसी बादशाह की तरह करती है, उसी सुल्तान की तरह करती है जो कि अपनी मर्ज़ी चलाता है, जो अपने फ़ायदे की बात ज़्यादा सोचता है और हमारे उस, हमारे फ़ायदे की यानी अवाम के फ़ायदे का सिर्फ दिखावा करता है और कोई हमारे फ़ायदे का कोई काम नहीं होता है। तो ये बात क्या है?
कि इकबाल जो हैं वो भेद बता रहे हैं, सल्तनत का भेद बता रहे हैं, सल्तनत का राज बता रहे हैं, बादशाहत का भेद बता रहे हैं और जो नया निज़ाम बदला है जमहूरियत का, यानी डेमोक्रेसी जो आई है, उसकी भी ख़राबी को बता रहे हैं कि डेमोक्रेसी जो है, मगरिब से जो डेमोक्रेसी आई है, वो सिर्फ़ नाम की है, उसके पर्दे के अंदर वही शख्सी हुकूमत का अंदाज़ छुपा हुआ है, वही पुराना साज है जिसके पर्दे के अंदर बादशाहत की आवाज़ छुपी हुई है। यानी ये है कि जो पुराने ज़माने में जो बादशाहत या पुराने ज़माने में जो एक बादशाह की हुकूमत हो जिस तरह होती थी, वही निज़ाम जो है वो डेमोक्रेसी के पर्दे के अंदर भी छुपा हुआ है। कहने को ज़ाहिर में डेमोक्रेसी होती है मुल्क के अंदर, लेकिन हकीकत यह है कि कुछ लोगों के हाथ में पावर आ जाती है। एक आदमी से पावर एक ग्रुप के हाथ में आ जाती है और वो ग्रुप जो होता है वो वो सियासी लीडरों का ग्रुप होता है और वो अपनी फ़ायदे के लिए अपनी मर्ज़ी से काम करते हैं। तो ये बात इकबाल जो है यही बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि नाम को डेमोक्रेसी है, ये प्रजातांत्रिक व्यवस्था जो है वो सिर्फ मगरिब से जो आई है डेमोक्रेट, ये प्रजातांत्रिक व्यवस्था ये सिर्फ दिखावे की है और इसके पर्दे के अंदर वही बादशाहत का अंदाज छुपा हुआ होता है। देव इस्त देव इस्तिबदाद जमहूरी कबा में पायकोब। शायर क्या कह रहा है? इस्तिबदाद का देव यानी जुल्म जब्र का देवता, यानी जुल्म जब्र का जो देव है वो क्या है? जमहूरी कबा में, कबा कहते हैं लिबास, जमहूरी कबा में या डेमोक्रेसी के लिबास के अंदर पायकोब, पायकोब का मतलब नाच रहा है। तो जुल्म का देव देव जो है वो जमहूरी लिबास पहन करके नाच रहा है। कहने का मतलब ये है कि बज़ाहिर डेमोक्रेसी निज़ाम है, लेकिन हकीकत ये है कि वो भी उसी तरह शख्सी हुकूमतों की तरह, एक बादशाह की हुकूमत की तरह जुल्म जब्र का हथियार उसके हाथ में भी होता है। वो जुल्म करता है, जब्र करता है अवाम के ऊपर। तू समझता है ये आज़ादी की है नीलम परी। शायर कह रहा है कि ए गाफिल इंसान, ए भोले भाले इंसान, तू अपनी सादगी के अंदर इसे आज़ादी की नीलम परी समझ रहा है, यानी ये समझ रहा है नीलम परी जो है वो इंद्र सभा, वो जो इंद्र की एक वो थी परी थी जो इंद्र सभा उसके उसमें नाचती थी और उसको इंद्र को जो महबूब भी बहुत थी। तो वो कह रहे हैं कि वो जो तू इसे ये समझ रहा है कि ये आज़ादी की नीलम परी है, नहीं, तुझे आज़ादी हासिल नहीं होती डेमोक्रेसी के अंदर, यानी अवाम को कोई आज़ादी हासिल नहीं होती। ये सब कहने की बातें हैं, ये सब दिखावा होता है। हकीकत ये होता है कि पावर जो है वो एक आदमी से निकल करके एक ग्रुप के चंद लोगों के हाथ में आ जाती है और वो भी उसी तरह जुल्म जब्र का हथकंडा इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि शख्सी हुकूमतों के दौर में हुआ करता था। तो वो कह रहे हैं कि वही निज़ाम यहाँ भी होता है। तो हकीकत ये है कि जमहूरी लिबास पहन करके जुल्म जब्र का देव देव नाच रहा है चारों तरफ़। मजलिस आइन व इसलाह रियायात हुकूक। मजलिस आइन मजलिस आइन कहते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली को। ठीक है? तो शायर कह रहे हैं मजलिस आइन व इसलाह रियायात हुकूक, ये सब डेमोक्रेसी के अंदर इंसान के लिए कुछ चीज़ें, कुछ रियायात दी जाती हैं, कानून बनाए जाते हैं अवाम की भलाई के लिए संसद के अंदर। तो शायर उन सब चीज़ों की तरफ़ इशारा कर रहा है, इसलाह की के काम किए जाते हैं, इसलाह कहते हैं सुधार को, अवाम की सुधार, रियायात, रियायतें दी जाती हैं कुछ ख़ास तबके को, कुछ ख़ास फ़िरक़े को रियायतें दी जाती हैं, जैसे अक़लियती फ़िरक़ा है उसे कुछ ख़ास रियायतें दे दी जाती हैं, हुकूक कुछ हक दे दिए जाते हैं उनको। तो इन सब बातों की तरफ़ डेमोक्रेसी के अंदर ये सब किया जाता है। गवर्नमेंट जो है वो क्या करती है कि रियायतें देती है आ, किसी ख़ास जमात को, किसी ख़ास फ़िरक़े को या किसी ख़ास तबके को। तो शायर कह रहा है कि ये जो डेमोक्रेसी के अंदर होता है, रियायतें दी जाती हैं या सुधार किया जाता है, इसलाह की जाती है अवाम के लिए, अवाम के काम, उनके फ़ायदे के लिए काम किए जाते हैं, उनको हुकूक दिए जाते हैं। तो वो कह रहे हैं, वो क्या है, तिब तिब मगरिब में मज़े, मीठे असर ख्वाब आवरी। तो शायर कह रहे हैं वो इस तरह हैं ये सारी चीज़ें जो डेमोक्रेसी के अंदर दिखाई जाती हैं कि हम अवाम के हक़ के लिए काम कर रहे हैं, हम अवाम के सुधारने के लिए, अवाम की तरक्की के लिए, अवाम की भलाई के लिए काम कर रहे हैं, हम उन्हें रियायतें दे रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें कैसी हैं, वो कह रहे हैं तिब मगरिब में मज़े मीठे असर ख्वाब आवरी। इस तरह है जैसे मगरिब की जो तिब है, यानी मगरिब की जो दवाएँ हैं उनकी तरह है जिसमें मज़ा तो मीठा होता है लेकिन असर कैसा होता है, ख्वाब आवरी यानी सुला देने वाला असर होता है। देखो एलोपैथी जो होती है, हम खाते हैं ना एलोपैथी की दवाएं, मगरिब से आई हुई हैं एलोपैथी। तो एलोपैथी की जब दवाएं हम खाते हैं तो वो क्या होता है, मीठा असर होता है उसका, जायका मीठा होता है, लेकिन अफीम की तरह सुला देता है हमें वो। क्यों? क्योंकि उसमें अल्कोहल होता है, होता है ना।
तो हमें क्या है, नींद आ जाती है वो दवाएँ खाने के बाद। तो वही उसी तरह वो कह रहे हैं कि ये जो डेमोक्रेसी है, वो भी उसी तरह है कि हमें ज़ाहिर ये कर रहा है कि हम जो है हमारे भलाई के लिए काम किए जा रहे हैं, हमारे भलाई के लिए कानून बनाए जा रहे हैं, मजलिस आइन के अंदर हमारे भलाई के लिए कानून बनाए जा रहे हैं, हमारी भलाई के काम हो रहे हैं, अवाम की भलाई के काम हो रहे हैं, अवाम को हक़ दिए जा रहे हैं, हुकूक दिए जा रहे हैं, अवाम को रियायतें दी जा रही हैं, ये सब चीज़ें होती हैं। लेकिन हकीकत ये है कि ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे कि मगरिब की दवाएँ होती हैं कि उनका जायका मीठा होता है, लेकिन वो हमें सुला देती हैं, यानी हमें गफलत में रखती हैं, यानी अवाम को गफलत में रखा जाता है कि हाँ हम आपकी भलाई के लिए काम कर रहे हैं, हमने आपको इतनी तरक्की दी, हमने आपके विकास का काम किया, लेकिन हकीकत ये है कि कुछ भी ऐसा नहीं होता और वो सिर्फ गफलत में रखने वाले बातें होती हैं। आगे क्या करें, गर्मी गुफ्तार गर्मी गुफ्तार आज़ाए मजालिस अल अमान। शायर क्या कह रहे हैं, गर्मी गुफ्तार यानी गुफ्तार कहते हैं स्पीच को, तकरीर को। शायर कह रहा है गर्मी से मतलब जोश से भरी हुई, जोश से भरी हुई जो तकरीरें हैं, जो इन जो मजलिस के अंदर या संसद के अंदर होती हैं, जो संसद के जो दोनों सदन हैं, उच्च सदन निम्न सदन होता है ना, लोकसभा राज्यसभा, तो राज्यसभा और लोकसभा, तो शायर कह रहा है कि वो जो हैं संसद के अंदर जो जोश से भरी हुई तकरीरें हैं, किसकी हैं? आज़ाए मजालिस। मज आज़ाए मजालिस का मतलब जो मजलिस के अरकान होते हैं, यानी वहाँ जो मजलिस कहते हैं मतलब संसद को, संसद के अंदर जो अरकान हैं वो वो उन वो जोश से भरी हुई जो तकरीरें कर रहे हैं, जोश से भरी हुई अवाम की भलाई को दिखाने के लिए कि हम अवाम के भलाई के लिए तकरीरें कर रहे हैं, हम अवाम की भलाई के लिए जोश से भरे हुई बातें करते हैं, तो वो कह रहे हैं वो अल अमान। अल अमान का मतलब है अल अमान यानी पनाह के अंदर रखे खुदा, खुदा पनाह में रखे, यानी ये है कि वो सिर्फ दिखावे की होती हैं। वो जो तकरीरें हो रही हैं कि हम अवाम की भलाई के लिए संसद में बड़े जोश जोश से बोला जाता है, कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, तो वो सब चीज़ें क्या हैं, शायर कह रहा है कि वो डेमोक्रेसी के अंदर ये सब जो तकरीरें होती हैं जोश से भरी हुई मजलिस के अरकान जो करते हैं, वो सब क्या है, खुदा उनको, खुदा हमें पनाह में रखे ऐसी तकरीरों से। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ हमारी, वो सिर्फ दिखावे की हैं, हमारी भलाई के लिए कुछ नहीं होता है। ये भी एक सरमायादारों की है जंग ज़रगरी। शायर क्या कह रहा है कि ये सिर्फ दिखावे की हैं और हकीकत ये है कि सरमायादारों की, सरमायादार कहते हैं दौलतमंद, जो दौलतमंद लोग हैं उनकी उनकी क्या है, ये भी एक सरमायादारों की है जंग ज़रगरी। जंग ज़रगरी यानी दिखावे की लड़ाई, जो जो सिर्फ़ पैसे के लिए, जो सिर्फ़ पैसे की लड़ाई है, यानी ये है कि सरमायादार जो हैं, दौलतमंद लोग जो हैं, वो सिर्फ़ अपनी भलाई के लिए करते हैं, जो काम करते हैं। हकीकत ये है कि वो अवाम, वो जो सिर्फ़ तकरीरें कर रहे हैं, वो सिर्फ़ क्या है, अवाम को धोखे में रखने के लिए कर रहे हैं। जंग ज़रगरी से मतलब यहाँ हम ये समझ सकते हैं कि ये दिखावे की लड़ाई है। दिखावे की तकरीरें हैं, दिखावे की बातें हैं सिर्फ़, और हकीकत में अवाम की भलाई का कुछ भी काम नहीं किया जाता। वो जो तकरीरें जोश भरी कर रहे हैं मजलिस के अंदर, संसद के अंदर, वो सिर्फ़ कैसी हैं, वो दिखावे की हैं। और हकीकत ये है कि वो चंद सरमायादारों या चंद दौलतमंद लोगों के फ़ायदे के लिए किया जाता है। आज भी देख लो तुम, यही सब कुछ हो रहा है। तो इकबाल इतने पुराने वक्त में सौ साल पहले जो लिख गए, उसकी हकीकतें आज भी वैसी की वैसी हैं। तो इकबाल जो है, देखो शायर और अदीब जो होता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। वो बहुत ज़्यादा, वो जब सोसाइटी को, जब अपने गिरदोपेश की जो ज़िंदगी है उसको गौर से देखता है और उसके अंदर उतर कर के वो उसके भेद खोल देता है, हम पर उसके राज अयां कर देता है। और इकबाल इकबाल तो बहुत ज़्यादा ज़हीन थे, वो तो मतलब ज़माने को बहुत बेहतर तरीके से समझ रहे थे, देख रहे थे। वो जब मगरिब के अंदर पढ़ने के लिए जाते हैं 1905 ईस्वी से 1908 ईस्वी तक उनका यूरोप का जो सफ़र होता है, उस दौरान उन्होंने जो मगरबी फ़लसफ़े को करीब से देखा, मगरिब के फ़लसफ़े को, मगरिब के निज़ाम को करीब से देखा, वहाँ के जो मादी फ़लसफ़े को उन्होंने देखा, तो वो उसके भेद को बहुत गहराई से समझ गए थे और उस, उसको अपनी शायरी के ज़रिए वो हम पर ज़ाहिर कर देते हैं। तो इकबाल कहते हैं कि ये जो जमहूरी निज़ाम है, इसके अंदर जो संसद के अंदर जो तकरीरें की जाती हैं वो सिर्फ़ क्या है, चंद सरमायादारों के फ़ायदे के लिए, चंद दौलतमंद, सरमायादार कहते हैं दौलतमंद, दौलतमंद लोगों के फ़ायदे के लिए हैं, अवाम की भलाई के लिए उसमें कुछ भी नहीं होता, वो सिर्फ दिखावे की बातें हैं, दिखावे की लड़ाई है, दिखावे की तकरीरें हैं। इस सराबे रंग बू को गुलसितां समझा है तू, आह ए नादा कफस को आशियाँ समझा है तू। शायर क्या कह रहा है, इस सराबे रंग बू, रंग और खुशबू का जो सराब है यानी धोखा है, ये जो खुशबू और रंग का सराब है इसे तू गुलसिता समझ बैठा है। गुलिस्ता कहते हैं बाग को, तू इसे बाग समझ बैठा है। यानी सराबे रंग बू का मतलब तो क्या है, खुशबू और रंग का धोखा, लेकिन हकीकत क्या है ये उसको कह रहे हैं जमहूरी निज़ाम। ये जो जमहूरी निज़ाम है, दिखावे का जो जो भलाई का, दिखावे की जो भलाई कर का काम कर रहा है, उसे तू क्या समझ बैठा है, जमहूरी निज़ाम को तू बहुत अच्छा समझ रहा है, गुलिस्तां समझ बैठा है, बाग समझ बैठा है, बहुत अपने लिए फ़ायदे की चीज़ समझ बैठा है। लेकिन शायर क्या कह रहा है, आह ए नादा कफ़स को आशियाँ समझा है तू कि ए नादान इंसान, ए भोले इंसान, ए सीधे साधे इंसान, तू कफ़स को कफ़स कहते हैं कैद खाने को, तो कैद खाने को क्या समझ बैठा है, आशियाँ समझ बैठा है। आशियाँ का मतलब होता है घर, आशियाना होता है ना, तो वो कह रहे हैं कि आशियाँ समझ बैठा है तू, घर समझ बैठा है, अपना घोंसला समझ बैठा है तू। हकीकत ये है कि ये सिर्फ कैद खाना है, यानी ये है कि सिर्फ तुझे भुलावे के अंदर रखा गया है। हकीकत ये है कि अवाम की भलाई के लिए कुछ भी नहीं किया जाता। चंद सरमायादारों के, सरमायादार जो होते हैं दौलतमंद, देखो इस्लाम जो है वो सरमायादारी और बादशाहत दोनों की मुखालिफत करता है। इस्लाम के अंदर इन दोनों की मजम्मत की गई है, दोनों के लिए ये कहा गया है कि जो वो है बादशाहत है और ये जो है सरमायादारी है। सरमायादारी देखो वैसे तो दौलतमंद, दौलतमंदी जो है वो बुरी नहीं है, पैसा इकट्ठा करना कोई बुरा नहीं है, लेकिन बुराई तब आती है जब जो सरमायादार लोग होते हैं, जो पैसे वाले लोग होते हैं, जो दौलतमंद लोग होते हैं, वो क्या करते हैं कि वो जो गरीब होते हैं उनका खून चूसते हैं और ये चाहते हैं कि मज़दूर और गरीब जो हैं वो हमारे लिए काम करते रहें, मेहनत करते रहें और हम उन्हें कम से कम पैसा दें, कम से कम मज़दूरी दें। और वो अपने पैसे की ज़्यादा से ज़्यादा हविस करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पास इकट्ठा होता रहे और मैं किसी को भी, किसी के लिए ज़रा सी भी काम, हमदर्दी उनके दिल में नहीं होती, गरीबों के दिल में। तो इसलिए इस्लाम में सरमायादारी को बुरा कहा गया है, बादशाहत को बुरा कहा गया है। तो इकबाल जो है वो यहाँ पर सरमायादारी की इसी बुराई की तरफ और हुकूमत की इसी बुराई की तरफ इस बंद के अंदर हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये बुराइयाँ जो होती हैं इस वजह से हुकूमत, शख्सी हुकूमतें या सल्तनतें जो होती हैं वो सही नहीं हैं और सरमायादारी जो है वो भी सही नहीं है कि वो सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए अपने भलाई की बात करती है और किसी गरीब के लिए, किसी मज़दूर के लिए उसके दिल में कोई हमदर्दी नहीं होती। तो शायर ने आखिर में क्या कहा कि इस सराबे रंग बू को गुलसितां समझा है तू, यानी ये जो रंग और बू का सराब है, धोखा है, यानी ये है कि ये जो जमहूरी निज़ाम है जो बज़ाहिर तो बहुत चकाचौंध वाला है, बहुत अच्छा लगता है कि हाँ अवाम की हुकूमत है इसके अंदर, लेकिन हकीकत यह है कि ऐसा नहीं होता है। और कह रहे हैं आह ए नादान कफ़स को आशियाँ समझा है तू, कि ए नादान इंसान, ये तो कफ़स है, ये तो कैद खाना है जिसे तूने आशियाँ समझ लिया है, अपना घर समझ लिया है। ठीक है, यहाँ यहाँ ये बंद कंप्लीट होता है और आज हम इसे यहीं ख़त्म करते हैं। अगले उसमें हम आगे के।
बंद का मुताला करेंगे। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। Thank you.